तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करने वाले बायोमोलिक्यूल जो चैप्टर नंबर नाइन है, ठीक है। जो हमारा आज से पहले जो कन्वेंशनल मेथड था चैप्टर को पढ़ने का, ठीक है, हम लोग लेते थे फोटोज उसके NCERT के और हम लोग पढ़ते थे। तो अब हम थोड़ा इसको और मॉडिफाई करेंगे और अच्छी वैसे पढ़ेंगे। और अगर आपको चाहिए हो तो मैं आपको पीडीएफ भी जो है इसका प्रोवाइड कर सकता हूँ जो मार्क्ड NCERT है, ठीक है। तो हम इसको पढ़ेंगे आज Biomolecules को। सेम इसी पे आपको एक क्विज मिलेगा आज, ठीक है। क्विज जो है आपको मिलने जा रहा है और जो क्विज का टॉपिक होगा आपको पता ही है, ठीक है, क्या होगा, Biomolecules होगा। तो Biomolecules पे आपको आज एक क्विज मिलने वाला है। तो ये कहाँ मिलेगा आपको, ये क्विज मिलेगा आपको। पहले हम लोग गूगल फॉर्म के थ्रू नीचे ही प्रोवाइड करते थे, लेकिन हम लोग अब क्या करने वाले हैं, हम लोग अब उस क्विज को अब हम शेड्यूल करने वाले हैं टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है। हम लोग रोज अटेंड कर, लोग रोज हम लोग क्या करते हैं, क्विज को एक अपलोड करते हैं। आपके वहाँ पे क्वेश्चंस होते हैं, फिर बहुत सारा मटेरियल होता है, तो वहाँ पे आप जाकर फॉलो कर सकते हो, ठीक है। वहाँ पे आपका आईडी जो है आपको लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, Atharva Aggarwal ऑफिशियल, ठीक है। अब फर्स्ट पैराग्राफ में हम पढ़ने वाले हैं Biomolecules, ठीक है, हम पढ़ने वाले Biomolecules. अब इसमें फर्स्ट पैराग्राफ में कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये है कि हमारे बॉडी में, चाहे वो एनिमल की बॉडी हो, किसी भी एनिमल की टिश्यू हो, एनिमल के बॉडी में क्या है, टिश्यूज है, किसी भी प्लांट का टिश्यू हो, कोई भी माइक्रोब हो, मतलब कोई भी लिविंग थिंग हो, जब हमने उसका एनालिसिस किया, क्या किया हमने एनालिसिस किया तो हमें प, प, पता चला कि उस पर क्या है, एलिमेंट्स है, जैसे कि कार्बन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन एंड सेवरल अदर, ठीक है। और उनका प्रपोर्शन चेंज होता रहता है, क्या होता रहता है, चेंज, ठीक है। इफ द सेम एनालिसिस, और हम जब यही सेम एनालिसिस करते हैं अर्थ के क्रस्ट पे, अर्थ क्रस्ट मतलब क्या, अर्थ की जमीन को हमने, मतलब जो लैंड है उसको अंदर जाके हमने उसका एक पार्ट ले लिया, पीस ले लिया, और ये क्या है, एक नॉन लिविंग है, हमारी बॉडी क्या है, लिविंग है। हमने जब दोनों का एनालिसिस किया तो कई टर्म्स में वो सिमिलर मिला, कई टर्म्स में वो सिमिलर मिला है, ठीक है। अब आता है how to analyse chemical composition. ये फर्स्ट पैराग्राफ में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, आप इसे इग्नोर कर सकते हो। अब एनालिसिस हम कैसे करते हैं, देखो हम लोग क्या करते हैं, कोई भी टिश्यू हो उसे हम तोड़ते हैं, तोड़ना मतलब ब्रेक डाउन करना, उसे ग्राइंड करते हैं। हम जैसे मिक्सर करते हैं, देखो कोई हमारे पास बड़ा कुछ हमें खाना बनाना है, फॉर एग्जाम्पल जूस बनाना है, हम जूस को डालते हैं मिक्सर के अंदर, मिक्सर वाला जो वेसल होता है उसके अंदर, और उसको हम लोग ग्राइंड करते हैं। वैसे ही हम लोग ग्राइंड करते हैं टिश्यू को, क्या करते हैं, ग्राइंड। अब ग्राइंड किसमें करते हैं, grind in trichloro acetic acid, grind in trichloro acetic acid. इसका फॉर्मूला क्या है, C C L three C O O H, याद रखना कि ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। उसके बाद हम इसमें मॉर्टल, मतलब जो आपको पेस्ट बनाने के लिए काम आता है वो हम यूज करते हैं। उसके बाद हम लोग थिक स्लरी बनाते हैं, थिक स्लरी बनाते हैं। इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, हम उसको चीज क्लॉथ के थ्रू या कॉटन के थ्रू हम उसे निकाल लेते हैं, सेपरेट कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं, निकाल लेते हैं या हम उसे सेपरेट कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या मिलता है हमें, हमें सेपरेट करने के बाद दो फ्रैक्शन मिलेंगे। एक को हम कहते हैं वन इज कॉल्ड फिल्ट्रेट। क्या कहते हैं हम, फिल्ट्रेट। फिल्ट्रेट का और एक नाम है, टेक्निकली हम इसे कहते हैं एसिड सॉल्युबल पूल। और सेकेंड को हम कहते हैं रिटेंटेट, और उसे हम और एक नाम देते हैं जिसका नाम है एसिड इनसॉल्युबल फ्रैक्शन, ठीक है। फिल्ट्रेट मतलब जो फिल्टर हो चुका है, उस चीज क्लॉथ के थ्रू वो निकल चुका है, उसे हम कहते हैं फिल्ट्रेट या एसिड सॉल्युबल, क्योंकि वो सॉल्युबल था इसलिए वो निकल गया। रिटेंटेट मतलब जो निकल नहीं पाया तो उसे हम कहते हैं एसिड इनसॉल्युबल, ठीक है। अब इसका आते हैं अगले इस पे, यहाँ पे देखो इन हायर क्लासेस हमने देखा था पहले, इस सारे यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, ठीक है, Biomolecules क्या होते हैं, जो सारे कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड्स है, all the carbon containing compounds that we get, all the carbon containing compounds that we get from living, ठीक है, टिश्यूज आर कॉल्ड Biomolecules. वो सारे के सारे कार्बन के बने हुए कंपाउंड्स जो हमें मिलते हैं लिविंग टिश्यूज से, उसे हम कहते हैं Biomolecules, ठीक है, ये बेसिक है। उसके बाद लिविंग ऑर्गेनिजम्स में इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स भी होते हैं, ऑर्गेनिक भी होते हैं, ठीक है। अब हम हम उसको मेजर कैसे करते हैं, कितना अमाउंट है, हम क्या करते हैं, हम लोग पहले किसी भी लिविंग टिश्यू को लेते हैं, ठीक है, क्या करते हैं हम लोग, एक लिविंग टिश्यू को लेते हैं, जैसे कि कोई लीफ हो गया या लीवर का पीस हो गया, हमारा जो लीवर है उसके पीस को, इसे हम कहते हैं wet weight, wet weight, wet अलग है और वेट अलग है, ठीक है। तो इसमें इसका मतलब क्या होता है, इसमें मॉइस्चर है, वेट मतलब गीलापन, तो इसमें मॉइस्चर है। हम इसे क्या करते हैं, ड्राई करते हैं। ड्राई करने के बाद क्या होता है, पानी जो होता है वो इवापोरेट हो जाता है, ठीक है, पता है आपको ये बेसिक, ठीक है। और जैसे पानी इवापोरेट हो जाएगा वहां पे जो बचेगा उसे हम कहते हैं ड्राई वेट। और जब हम उसे बर्न करते हैं ड्राई वेट, हमको बर्न ड्राई वेट को करना होता है, क्योंकि जब हम वेट जो गीला होता है उसे बर्न, वो बर्न ही नहीं होगा, पता है आपको, अगर पानी होगा तो बर्न नहीं होगा। तो हम उसे पहले सुखाते हैं, फिर उसे जलाते हैं, और जलाने के बाद क्या निकलता है, CO2, water vapour, सारे निकल जाते हैं ऐश के फॉर्म में, ठीक है। इसे हम रिमेनिंग जो होता है, रिमेन जो होता है उसे हम ऐश कहते हैं, बाकी CO2 वगैरह सब निकल जाता है, ठीक है। अब इस ऐश में क्या क्या होता है, इसमें कंपाउंड्स होते हैं, जैसे कैल्शियम होता है, मैग्नीशियम होता है, इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स है सारे, इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स है, और इनके कंपाउंड बनते हैं कैल्शियम मैग्नीशियम के, ठीक है, ये देख सकते हो। Inorganic compounds like sulphate, phosphate, ये भी मिलते हैं। ये देखो sulphate, phosphate acid soluble fraction में मिलते हैं, याद रखना ये कहाँ मिलते हैं, एसिड के सॉल्युबल फ्रैक्शन में मिलते हैं।
उसके बाद elemental analysis gives elemental composition of living tissues in the form of hydrogen, oxygen, chlorine. ये सारे हमें पता है, ये एलिमेंट मिलते हैं। उसके बाद देखो यहाँ पे क्या लिखा है, from a chemistry point of view हमें किस में इंटरेस्ट है। केमिस्ट्री में क्या होता है, हम फंक्शनल ग्रुप देखते हैं, जैसे कि functional groups like aldehydes, ketones, aromatic compound, इनमें हमें इंटरेस्ट होता है। But from biological point of view we shall classify them into amino acids, nucleotides, और हमारा क्या हो गया, amino acids, nucleotides and fatty acid. ठीक है, ये मार्क क्यों नहीं हो रहा पता नहीं मुझे। ठीक है, ये फर्स्ट टाइम मैं सॉफ्टवेयर यूज कर रहा हूँ, मैं सोचा कुछ नया ट्राई करते हैं इससे। इससे क्या होगा, हाईलाइटेड NCERT आपको मिलने की जो मतलब थोड़ा आपको पढ़ने में आसानी होगा। ठीक है, और जो जब हम हाईलाइट करते हैं तब वो हमारे दिमाग में और अच्छे से छप जाता है। ठीक है, तो अमाइनो एसिड मतलब क्या, जो प्रोटीन बनाते हैं। न्यूक्लियोटाइड मतलब क्या, जो डीएनए बनाते हैं। और फैटी एसिड मतलब क्या, जो फैट बनाते हैं। ठीक है, ये हमारे बायोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो ये तो बेसिक इंट्रोडक्शन हमारा चैप्टर का। अब क्वेश्चन कहाँ से बनेगा, क्वेश्चन देखो यहां से बन सकता है। Comparison in elements present in non living and living matter. जो नॉन लिविंग मैटर है और जो लिविंग मैटर है वहां पे उनमें कंपैरिजन, सॉरी तो पूरा ही मार्क हो गया। ठीक है, ठीक है, जान दो। देखो यहाँ पे कंपैरिजन करने में हमें ये हेल्प करेगा। कंपैरिजन में क्या है, हमारे पास हाइड्रोजन है, कार्बन है। अब इसका क्या क्या याद रखना है, पहले तो फोकस करना कि ऑक्सीजन याद रहे तुम्हें, कार्बन याद रहे, हाइड्रोजन याद रहे और सिलिकॉन, इन चारों को पहले याद करना है। ठीक है, इसको तो याद करना ही करना है। अगर याद होता हो इस टेबल का एक फोटो खींच लीजिए या अपने टेबल पे लगा दीजिए, इससे आप इसे रोज रिवाइज कर पाओगे। यहाँ पे देखो adapted from CNR Rao university, यहाँ से ये डेटा लिया गया है। उसके बाद आते हैं अगले इस पे लिस्ट पे, हमारे बॉडी में क्या क्या इनऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं लिविंग टिश्यूज में। ठीक है, उसका हम लिस्ट देखने वाले। ठीक है, उसमें क्या क्या दिया हमारे पास, sodium, potassium, calcium, magnesium, water compounds. ठीक है, इन सारे हमारे बॉडी में प्रेजेंट होते हैं, ये सारे कंपाउंड्स का हमारे बॉडी में एक प्रेजेंस होता है। अब आते हैं अमाइनो एसिड। अब हम आ चुके हैं मेन टॉपिक पे। अमाइनो एसिड पे आते हुए अमाइनो एसिड क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है जिनके पास अमाइनो ग्रुप है एंड एसिडिक ग्रुप है। ठीक है, इसलिए हम इन्हें कहते हैं अमीनो एसिड। अमाइनो ग्रुप भी है, अमाइनो मतलब क्या, NH2 group. ठीक है, और एसिडिक ग्रुप कौन सा होता है, कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप, COOH। ठीक है, as substituents on the same carbon. अब ये जो होते हैं अमाइनो ग्रुप, एसिडिक ग्रुप, ये सेम कार्बन पे प्रेजेंट होते हैं, एक ही कार्बन पे। और जब ऐसा होता है कि बेसिक ग्रुप और एसिडिक ग्रुप सेम कार्बन प्रेजेंट होते हैं, उसे हम कहते हैं अल्फा कार्बन।
क्या कहते हैं हम लोग उसे? अल्फा कार्बन। और इसी वजह से हम इन्हें कहते हैं अमाइनो एसिड को हम एक और नाम से पहचानते हैं, अल्फा अमाइनो एसिड्स। क्या? Alpha amino acids. ये क्या होते हैं? सब्स्टिट्यूटेड मीथेन होते हैं। ये मीथेन जैसे होते हैं क्योंकि इन पर मीथेन के पास क्या होते हैं? चार ग्रुप होते हैं अलग अलग, ठीक है, अलग अलग नहीं, एक ही होता है हाइड्रोजन, लेकिन अलग अलग मतलब डायरेक्शंस में अरेंज होते हैं। वैसे इनके पास चार ग्रुप्स है, कौन से कौन से? अमाइनो ग्रुप हो गया और एसिडिक ग्रुप हो गया, और बाकी दो ग्रुप कौन से कौन से वो पढ़ेंगे आगे। There are four substituent groups occupying four valencies. Valency मतलब क्या? जो इलेक्ट्रॉन है वो शेयर करना, तो ये ऑक्यूपाई करते हैं चारों के चारों सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप्स। उसके बाद ये क्या क्या है? हाइड्रोजन, इनका देखो अमाइनो एसिड के पास एक हाइड्रोजन कंपलसरी होता है, एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप कंपलसरी होता है, एक अमाइनो ग्रुप कंपलसरी होता है, और उसी के साथ साथ एक वेरिएबल ग्रुप होता है। क्या होता है? वेरिएबल ग्रुप। वेरिएबल ग्रुप मतलब क्या? जो वेरी करे, जो वेरी करे, डेसिग्नेटेड एज आर ग्रुप. ये ग्रुप की चेंज होने से अमाइनो एसिड का नेचर चेंज होता है, ठीक है। मेन ग्रुप जो था hydrogen, carboxylic group, amino group, और एक वेरिएबल ग्रुप भी इसमें आ गया, जिसका हम कहते हैं आर ग्रुप, ठीक है। Based on the nature of R group there are many amino acids. इसके नेचर पर डिपेंड करते हुए हमारे पास बहुत सारे अमाइनो एसिड हमें देखने मिलते हैं, ठीक है। However those which occur in proteins are only of 20 types. जो हमें प्रोटीन में देखने मिलते हैं अमाइनो एसिड, वो कितने टाइप के होते हैं? वो होते हैं 20 टाइप के। कितने टाइप के होते हैं? वो होते हैं 20 टाइप के। तो ये याद रखना कि जो हमें प्रोटीन में मिलते हैं अमाइनो एसिड देखने, वो होते हैं 20 टाइप के। उसमें से 10 होते हैं इसेंशियल, 10 होते हैं non essential. The R group in this proteinaceous amino acid could be hydrogen. अब ये आर ग्रुप क्या क्या होगा, तो क्या क्या नाम है, ये तीन नाम NCERT में दिए हुए जो आपको याद करने हैं। अगर वो हाइड्रोजन है तो उस अमाइनो एसिड को हम कहते हैं ग्लाइसिन। इसे हम कहते हैं सिंपलेस्ट अमाइनो एसिड, क्योंकि इसके पास दो हाइड्रोजन हो जाते हैं। क्या होता है? दो हाइड्रोजन। क्वेश्चन क्या क्या आएगा? सिंपलेस्ट अमाइनो एसिड कौन सा है? ग्लाइसिन। ऐसा अमाइनो एसिड जिसके पास दो हाइड्रोजन है, ग्लाइसिन। ऐसा अमाइनो एसिड जिसके पास आर ग्रुप की जगह हाइड्रोजन है, उसे हम कहते हैं ग्लाइसिन, सिंपलेस्ट है, ठीक है। अब मिथाइल ग्रुप, अगर मिथाइल ग्रुप हो तो वो आपका होता है एलेनिन। एलेनिन याद रखना। मिथाइल ग्रुप मतलब क्या? सी एच थ्री ग्रुप। अगर हाइड्रोक्सी ग्रुप हो, हाइड्रोक्सी मिथाइल ग्रुप हो, ठीक है, हाइड्रोक्सी मिथाइल ग्रुप मतलब क्या? C H two O H. अगर ये ग्रुप हो तो उसे हम कहते हैं सीरीन। याद रखना, तीनों NCERT में दिए हुए हैं, ठीक है। और इसका हम आगे डायग्राम भी देखने वाले हैं। The chemical and physical properties of amino acids essentially of the amino group, carboxylic and the R groups. जो इसके केमिकल प्रॉपर्टीज होते हैं और फिजिकल प्रॉपर्टीज होते हैं, ये डिपेंड किस पे करते हैं? अमाइनो ग्रुप पे, कार्बोक्सिलिक ग्रुप पे और आर फंक्शनल ग्रुप पे, हाइड्रोजन पे डिपेंड नहीं करते। अब हमें पहचानना है कि ये इस पर दो क्वेश्चन आए थे, ठीक है। हमें पहचानना है कि कौन सा अमाइनो एसिड बेसिक है और कौन सा अमाइनो एसिड एसिडिक है, ठीक है। अब उसकी पहचानने के लिए देखो, based on the number of amino groups and carboxylic groups, क्या देखना है हमें, अमाइनो ग्रुप्स कितने हैं और कार्बोक्सिल ग्रुप्स कितने हैं। Based on the number of amino and carboxyl groups this are acidic. Example glutamic acid, acidic example याद कर लो, जिसमें भी लास्ट में एसिड लगा है, जैसे कि ग्लूटामिक एसिड, एस्पार्टिक एसिड, ये कैसे हो गए, ये एसिड हो गए। ये कैसे हो गए, ये हमारे एसिड हो गए। अब बेसिक क्या होते हैं, बेसिक होते हैं हमारे पास लाइसिन, एग्जांपल याद रख लो, बेसिक का एग्जांपल लाइसिन, यही एग्जाम में दो बार आ चुका है इस बार। न्यूट्रल का एग्जांपल याद कर लो वैलिन, ठीक है, ये NCERT में दिए हुए तो आपको ये एग्जांपल याद करने ही पड़ेंगे, ठीक है, चार्ट बना लो इसका। सिमिलरली एरोमेटिक के एग्जांपल भी दिए हुए, एरोमेटिक अमाइनो एसिड कौन से कौन से, टायरोसिन, फिनाइलएलानिन, ट्रिप्टोफैन, ठीक है, इसको हमने टिपिट याद किया था, टीपीटी, ठीक है, टीपीटी, इसको हमने ऐसे याद करना है। अब particular property of amino acids is ionizable nature of NH2, ये हम आगे पढ़ेंगे केमिस्ट्री में। इसे हम कहते हैं ज्विटर आयन बनाना, बनाना क्या होता है, NH2 और COOH ग्रुप क्या आयोनाइज हो जाते हैं, ठीक है, हाइड्रोजन का उनके इसमें लेन देन होता है और ये अलग अलग पीएच पे डिफरेंट स्ट्रक्चर शो करते हैं, इसे हम कहते हैं ज्विटर आयोनिक फॉर्म्स कहते हैं। एक होता है ज्विटर आयोनिक फॉर्म जो बी दिया हुआ है, ज्विटर आयोनिक फॉर्म क्या होता है, जब उसके ऊपर एक साथ प्लस भी हो और माइनस भी हो, उसे हम कहते हैं क्या, ज्विटर आयोनिक फॉर्म। ये दिख रहा है आपको ज्विटर आयोनिक फॉर्म जो बी फॉर्म दिया है। आपको क्वेश्चन आएगा कि आइडेंटिफाई ज्विटर आयोनिक फॉर्म, जो बी दिया हुआ है यहाँ पे वो आपका ज्विटर आयोनिक है। अब आते हैं बेसिक लिपिड्स पे, लिपिड्स क्या होते हैं, ठीक है, अब आते हैं लिपिड्स पे। लिपिड्स क्या होते हैं, वाटर इनसॉल्युबल होते हैं, पता ही है हमें, वाटर से, वाटर में ये घुल नहीं जाते, मिलते नहीं है वाटर के साथ। They could be simple fatty acid, वो सिंपल फैटी एसिड के समान हो सकते हैं, ठीक है। अब फैट, अब ये फैटी एसिड क्या होता है, अब fatty acid has a carboxyl group attach to an R group. क्या होता है, फैटी एसिड के पास एक कार्बोक्सिल ग्रुप होता है और वही ग्रुप अटैच होता है एक लंबे आर ग्रुप। आर क्या एक हाइड्रोकार्बन है। अब आर ग्रुप क्या हो सकता है, R group can be anything, could be a methyl group और इथाइल और higher number of carbon atom group, ये कोई भी ग्रुप हो सकता है, ठीक है, methyl group, ethyl group, higher number of carbon atom groups, 1 से 19 कार्बन तक, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अब यहां पे ध्यान देना, ये एमसीक्यू आने की पॉसिबिलिटी NEET में है। पैल्मिटिक एसिड हैज 16 कार्बन्स, याद रखो ये पैल्मिटिक एसिड के पास क्या है, 16 कार्बन्स है, इंक्लूडिंग द कार्बोक्सिल कार्बन, याद रखना। अगर क्वेश्चन आए palmitic acid has how many carbons excluding the carboxyl carbon, include मतलब मतलब गिन के, एक्सक्लूड करना मतलब छोड़ के, तो आंसर बोलेंगे 15। अगर इंक्लूडिंग आया तो हम बोलेंगे 16। Arachidonic acid has 20 carbons including the carboxyl carbon. अगर हम कार्बोक्सिल कार्बन को इंक्लूड कर दें तो एराकिडोनिक एसिड में 20 कार्बन एटम्स होते हैं, ठीक है। अब fatty acid could be saturated, saturated मतलब क्या, विदाउट डबल बॉन्ड, और अनसैचुरेटेड मतलब क्या, विथ डबल बॉन्ड। अब वो डबल बॉन्ड एक हो सकते हैं या एक से ज्यादा भी हो सकते हैं।
उसके बाद another simple lipid is glycerol which is trihydroxy propane. Trihydroxy propane क्या है? एक ग्लिसरॉल है, ठीक है। <clears throat> उसके बाद many lipids have both glycerol and fatty acid. क्या होता है? दोनों भी होता है, ग्लिसरॉल एंड फैटी एसिड, इसे हम कहते हैं लिपिड्स। लिपिड्स में कभी-कभी ग्लिसरॉल भी आ सकता है। देखो लिपिड्स सब कुछ आता है, ग्लिसरॉल भी आता है, फैटी एसिड भी आता है, लेकिन मोस्ट केसेस में क्या होता है कि ग्लिसरॉल फैटी एसिड दोनों होता है। Here the fatty acid found esterified with glucose. क्या होता है ये हम केमिस्ट्री में पढ़ेंगे। जो एसिड होते हैं वो ईस्टरिफिकेशन करते हैं, मतलब क्या, ईस्टर बनाते हैं। ईस्टर एक फंक्शनल ग्रुप है। ईस्टरिफाइड विद ग्लिसरॉल, ग्लिसरॉल क्या है? एक टाइप का अल्कोहल है, ट्राईहाइड्रोक्सीप्रोपेन, ठीक है। और ये क्या बनाते हैं? ये बनाते हैं मोनोग्लिसराइड, डाइग्लिसराइड, ट्राइग्लिसराइड, ठीक है, मोनो, डाई एंड ट्राइग्लिसराइड, ये आप बनाते हैं, ठीक है, ये बेसिक है, ठीक है। उसके बाद this are called fats and oils, इसको हम फैट्स कह सकते हैं या ऑयल कह देते हैं, याद रखना ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आपको पूछा जा सकता है कि फैट्स और ऑयल्स किस में आते हैं, फैट्स एंड ऑयल्स इसमें आते हैं, ठीक है। अब इसे हम फैट्स एंड ऑयल्स क्यों कहते हैं? ऑयल्स का जो होता है लोअर मेल्टिंग पॉइंट होता है, कम टेम्परेचर पे मेल्ट करते हैं। एग्जाम्पल होता है जिंजली ऑयल, याद रखना, ठीक है। और ये विंटर में, विंटर में क्या होता है, विंटर में तापमान जो होता है वो कम होता है और विंटर में hence remain as oil in winters, ठीक है। उसके बाद हमें मार्केट में कुछ लिपिड्स मिलते हैं, ठीक है। अब सम लिपिड्स, ये देखो एक इंपॉर्टेंट है, सम लिपिड्स, सॉरी ये चल नहीं रहा pen, some lipids have phosphorus and phosphorylated compounds in them, मतलब क्या, कुछ लिपिड के साथ फॉस्फोरस जो है जुड़ जाता है, उसे हम कहते हैं फॉस्फोलिपिड्स। जैसे कि क्या होता है फॉस्फोलिपिड, लेसिथिन, कहाँ मिलता है ये? Lecithin is an example, they are found in cell membrane, important. Some tissues specially the neural tissues have lipids with more complex structures. ये कहीं क्वेश्चन दिखता नहीं है मोस्टली, लेकिन ये आ जाता है क्वेश्चन कभी कभी। Some tissues specially neural tissues, कुछ टिश्यू में, ज्यादातर न्यूरल टिश्यू में हमें लिपिड मिलते हैं जिनका कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है। आपका क्वेश्चन आएगा कि कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर वाले लिपिड कहाँ मिलेंगे, आंसर होगा न्यूरल टिश्यूज। उसके बाद living organisms have a number of carbon compounds in the heterocyclic rings can be found in. देखो बहुत सारे रिंग भी मिलते हैं हमारे कंपाउंड बॉडी में जो हेट्रोसाइक्लिक, हेट्रो मतलब क्या, कोई बीच में अलग सा एटम हो, जैसे कि ऑक्सीजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, सल्फर हो गया, ठीक है। Some of the nitrogen bases, कुछ नाइट्रोजन बेसेस होते हैं जैसे कि adenine, guanine, cytosine, uracil, thymine. याद रखना पांच नाइट्रोजन बेसेस होते हैं, एडेनाइन, ग्वानाइन, साइटोसाइन, थाइमिन, ठीक है। अब ये when found attached to, to a sugar they are called nucleoside. जब ये नाइट्रोजन बेसेस एक शुगर से जुड़ते हैं उसे हम कहते हैं न्यूक्लियोसाइड, और जब ये न्यूक्लियोसाइड एक फॉस्फेट ग्रुप से जुड़ता है उसे हम कहते हैं न्यूक्लियोटाइड। याद रखना हमारे पास तीन चीज होते हैं न्यूक्लियोटाइड बनाने में, तीन चीज काम आती है, शुगर, नाइट्रोजन बेस और हमारा क्या फॉस्फोरस। अब अगर नाइट्रोजन बेस और शुगर जुड़ जाए उसे हम कहते हैं न्यूक्लियोसाइड, और न्यूक्लियोसाइड में अगर फॉस्फेट जुड़ जाए हम उसे कहते हैं न्यूक्लियोटाइड। अब adenosine, guanosine, thymidine, uridine, cytidine are nucleosides. Adenylic acid, ये वर्ड याद रखना, लाइक लास्ट में अगर लाइक आया तो आप समझ लेना कि ये न्यूक्लियोटाइड की बात कर रहा है। अगर साइन आया मींस एडेनोसाइन, ग्वानोसाइन, थाइमिडाइन, तो याद रखना कि ये न्यूक्लियोसाइड की बात कर रहा है, ठीक है। और न्यूक्लिक और ये सब मिला के क्या बनते हैं, ये न्यूक्लियोटाइड्स बनाते हैं डीएनए। डीएनए क्या होता है, डाइऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, और ये बनाते हैं आरएनए भी, ये होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। ये हम पढ़ेंगे आगे चैप्टर में, हमें बहुत मिलने वाला है ये बायो में, ठीक है। उसके बाद ये डायग्राम देख लेना एक बार, यहाँ पे जो दिया हुआ है शुगर्स, कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है। जब बता रहा हूँ आपको इंपॉर्टेंट, देखो एमिनो एसिड का देख लेना, ग्लाइसिन में देखो हाइड्रोजन एक्स्ट्रा है, यहाँ पे सी एच थ्री है, यहाँ पे हाइड्रोक्सी मिथाइल है। इसके बाद पैल्मिटिक एसिड देखो, ये देखो यहाँ पे एक कार्बोक्सिल कार्बन है, ठीक है। क्या है, कार्बोक्सिल कार्बन। कार्बोक्सिल कार्बन को इंक्लूड करके सोलह कार्बन है, कार्बोक्सिल कार्बन को एक्सक्लूड करके कितने कार्बन है, पंद्रह। ये ग्लिसरॉल का स्ट्रक्चर है। जो आने की पॉसिबिलिटी लग रही है क्वेश्चन की वो है हमारी आपकी फोस्फोलिपिड की लेसिथिन की। यहाँ पे पूछा सकता है कि नाइट्रोजन कहाँ पे अटैच्ड है, या आपको स्ट्रक्चर पूछा जा सकता है। और कोलेस्ट्रॉल का ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोलेस्ट्रॉल में कितने रिंग्स है, दिख रहा है आपको कोलेस्ट्रॉल में कितने रिंग्स है, कोलेस्ट्रॉल में आपके है कितने रिंग, रिंग्स, एक दो तीन चार रिंग, चार रिंग है, पांचवी जो रिंग है वो इनकम्प्लीट है, ठीक है। और इस स्ट्रक्चर से हम आगे पढ़ेंगे Biomolecules ऑफ केमिस्ट्री में, ठीक है। अब होता है प्राइमरी सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स पे क्या होते हैं प्राइमरी सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स। देखो <clears throat> प्राइमरी मेटाबोलाइट मतलब क्या, जो आपको बॉडी में इंपॉर्टेंट है, जिनका रोल आपको पता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, in animal tissues our notices one notices the presence of all such categories compounds in the figure 19.1 9.1. These are called primary metabolites. However, one, one analysis fungal and microbial cells with thousands of compounds other than these primary metabolites like alkaloids, flavonoids, इसे हम कहते हैं सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स। क्या है बेसिकली ये, देखो बॉडी में दो टाइप के मेटाबोलाइट्स होते हैं, primary metabolites, secondary metabolites. Primary मतलब क्या, जो हमारा बॉडी में इसेंशियल है, हमें पता है कि इसका रोल क्या है, ठीक है। हम ये खाएँगे विटामिन तो हमारे बॉडी में ये होगा, हम ये चीज खाएँगे तो हमारे बॉडी में ये होगा, ठीक है। हमारे बॉडी में इस मेटाबोलाइट का काम है कि फैट को तोड़ना, इस मेटाबोलाइट का काम है कि इस चीज को करना, उसे हम कहते हैं प्राइमरी मेटाबोलाइट्स। अगर काम पता ना हो लेकिन बनता है बॉडी में, उसे हम कहते हैं सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स। अब इसमें जो टेबल दिया हुआ है, सबसे इंपॉर्टेंट सबसे फेमस टेबल है, यहां से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम है इस चैप्टर से। टेबल में क्या पिगमेंट क्या एग्जांपल, कैरोटिनॉइड्स, एंथोसाइनिन्स। अब क्या करना है आपको, इस टेबल को आपको रट लेना है, कुछ भी करो रट लो इस टेबल को, ठीक है। कैसे रटना है, इसी का जेरोक्स निकाल लो या इसी को लिख के एक पेपर पे आप अपने टेबल पे चिपका दो, बार बार रिवर्स करते रहना। Carotenoids, anthocyanins, morphine, codeine, Monoterpene, diterpenes, lemon grass oil, ठीक है। अब देखो किसे लिंक करना है, टर्पिनॉइड से तो समझ में आ गया, मोनोटर्पिन, डाइटर्पिन। पिगमेंट पता है आपको, तो हम पढ़ेंगे आगे फोटोसिंथेसिस में। कैरोटिनॉइड्स आपका और एंथोसाइनिन और भी होते हैं, लेकिन ये सेकेंडरी है, ठीक है। उसके बाद एसेंशियल ऑयल में लास्ट में आ रहा है लेमन ग्रास ऑयल, समझ में आ रहा है। अल्कोलॉइड्स मतलब क्या, ये मेडिसिन, ये ड्रग्स होते हैं, ये हम आगे पढ़ेंगे केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ में भी, और हम आगे हेल्थ एंड डिसीज में पढ़ेंगे मॉर्फिन, कोडिन क्या होते हैं, ठीक है। उसके बाद टॉक्सिन में क्या है हमारे पास, एब्रिन, राइसिन, लास्ट में टॉक्सिन है एब्रिन, राइसिन, ठीक है। लेक्टिन्स का एग्जांपल याद करना, ये आया हुआ क्वेश्चन भी और आने की पॉसिबिलिटी भी है। लेक्टिन का एग्जांपल है कॉन्केनलिन ए। ड्रग्स पता है विनब्लास्टिन, कुरकुमिन, ठीक है। पॉलीमर सब्सटेंस पता है रबर, गम, सेलुलोज, ठीक है। तो आते हुए बायो मैक्रोमोलिक्यूल्स पे, ठीक है। तो मैक्रोमोलिक्यूल्स और माइक्रोमोलिक्यूल्स याद रखना, माइक्रो मतलब कभी होता है छोटो, छो, छोटा, ठीक है, छोटो नहीं छोटा, ठीक है, और मैक्रो मतलब बड़ा, ठीक है। ये हम आगे भी कंसेप्ट काम आता है, ये माइक्रो मतलब छोटा, मैक्रो मतलब बड़ा। जिनका वजन जो 18 से 800 डेल्टन तक ही होता है उसे हम कहते हैं माइक्रो मॉलिक्यूल्स, ठीक है। और जिनका वजन 10,000 के ऊपर होता है उन्हें हम जनरली मैक्रो मॉलिक्यूल्स कैटेगरी में डालते हैं। समझ में आया बेसिक, ठीक है। The acid insoluble fraction has only 4 types of organic compound, proteins, nucleic acids, polysaccharides and lipids, ठीक है। याद रखना चार ही टाइप के हमारे पास कंपाउंड्स होते हैं मैक्रोमोलिक्यूल्स, या जिसे हम कह सकते हैं एसिड इनसॉल्युबल फ्रैक्शन में। इनसॉल्युबल मतलब मैक्रो, सॉल्युबल मतलब माइक्रो। क्या कौन से कौन से होते हैं, proteins, nucleic acid, polysaccharide, lipids, ठीक है, याद रखना। इसमें इनका जो वजन होता है in the range of 10,000 daltons and above, except lipid, exception is lipid. Lipid का क्या होता है, लिपिड का वजन कम होता है, 1000 डाल्टन के अंदर होता है, 1000 डाल्टन के अंदर होता है, लेकिन फिर भी वो बायो मैक्रोमोलिक्यूल्स या हम कह सकते हैं एसिड इनसॉल्युबल फ्रैक्शन के ग्रुप में आ जाता है। क्यों? इसका सिंपल रीजन ये है कि लिपिड सॉल्युबल नहीं होता, अगर सॉल्युबल ना हो तो वो जो है निकल जाता है एसिड इनसॉल्युबल फ्रैक्शन में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। उसके बाद हमारे पास दो कैटेगरीज है, एक है बायो मैक्रोमोलिक्यूल्स जिसे हम सिंपली कह सकते हैं मैक्रोमोलिक्यूल्स, एक है माइक्रोमोलिक्यूल्स जिसे हम सिंपली कहते हैं Biomolecules, ठीक है। उसके बाद आते हैं आगे, the molecules in the insoluble fraction with the exception of lipids are polymeric substances. बाकी सारे जैसे कि जो मैक्रोमोलिक्यूल्स है मतलब जो इनसॉल्युबल फ्रैक्शन में है, जैसे कि प्रोटीन्स, न्यूक्लिक एसिड, पॉलीसैकेराइड्स, ये सारे क्या है, ये सारे है पॉलीमरिक सब्सटेंसेस। पॉलीमर मतलब क्या, आगे पढ़ेंगे हम केमिस्ट्री में, जब बहुत सारे छोटे छोटे यूनिट मिलके बड़ा मॉलिक्यूल बनाते हैं, बड़ा स्ट्रक्चर बनाते हैं, उसे हम कहते हैं पॉलीमर। छोटे यूनिट का नाम होता है मोनोमर, मोनो मतलब सिंगल, पॉली मतलब मेनी। जब बहुत सारे मोनोमर मिलके एक कोई स्ट्रक्चर बनता है उसे हम कहते हैं पॉलीमर। तो ये सारे के सारे पॉलीमर होते हैं, एक्सेप्शन होता है इसमें लिपिड्स का, किसका, लिपिड्स का, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे सिर्फ दिया गया जो मैंने एक्सप्लेन किया कि क्यों हम इसे माइक्रोमोलिक्यूल कहते हैं, क्योंकि ये सॉल्युबल होता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। उसके बाद आगे आते हुए यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है वो है आपका lipids are not strictly macromolecules. ये स्टेटमेंट ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट है समझ में आ रहा होगा आपको, क्योंकि ये पूछा जाता है, ठीक है, ये पूछा जाता है। Acid soluble pool represents रफली साइटोप्लाज्मिक कंपोनेंट्स, याद रखना जो एसिड सॉल्युबल पूल होता है ये क्या दिखाता है हमें, ये दिखाता है साइटोप्लाज्मिक कंपोजिशन, साइटोप्लाज्म में क्या क्या था, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ऑर्गेनेलिस जो होते हैं, organelles became the acid insoluble fraction, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद अब जो इंपॉर्टेंट चीज, अरे यार ये हर बार ऐसे ही हो रहा है, ये नया नया है ना तो आदत लगने में टाइम लगेगा, ठीक है, चलेगा कोई नहीं। यहाँ पे देखो, ये आपको याद रखना है एवरेज कंपोजिशन ऑफ सेल का फंडा, ठीक है। इसमें वाटर सबसे ज्यादा होगा, हमारे बॉडी में आपको पता है आपको 75% लगभग वाटर होता है, 70%, और जो percentage of total cellular mass 70 से 90% क्या है हमारे पास बॉडी में वाटर है। प्रोटीन कितना है 10 से 15%, कार्बोहाइड्रेट 3, लिपिड 2, न्यूक्लिक एसिड 5 से 7, आयन से 1। ये आपको अरेंज करने में बोलेगा कि आप इसे अरेंज कीजिए, तो अरेंज करने में सत-, जो आपका वाटर होगा हाईएस्ट पे होगा, फिर प्रोटीन होगा, फिर न्यूक्लिक एसिड, फिर कार्ब, फिर लिपिड, फिर आयंस। उसके आते हैं प्रोटीन्स पे। अभी हमने प्रोटीन्स के अमीनो एसिड देख लिए थे। प्रोटीन्स क्या है, पॉलीपेप्टाइड। पेप्टाइड क्या है, पेप्टाइड बॉन्ड होता है, ठीक है। जो अमाइनो एसिड हम देखे थे पहले, अभी उसको हम जब लिंक करते हैं पेप्टाइड बॉन्ड से, उसे हम कहते हैं प्रोटीन्स। ऐसे बहुत सारे अमाइनो एसिड एक साथ लिंक होते हैं, उसे हम कहते हैं प्रोटीन। प्रोटीन क्या होता है, पॉलीमर होता है अमाइनो एसिड का, और उसका मोनोमर क्या होगा, मोनोमर अमाइनो एसिड है। अमाइनो एसिड मिल मिलकर पॉलीमर बनाने, पॉलीमर का नाम क्या है, प्रोटीन। हमारे पास as there are 21 types of amino acids, ठीक है, protein, alanine, cysteine, proline, tryptophan, lysine etcetera. अब protein is a heteropolymer not a homopolymer. मेरे ख्याल से गलती है, मिसप्रिंट है ये, ठीक है। यहाँ पे 20 होना चाहिए था, 20, ठीक है, ये 21 कैसे हो गया पता नहीं, ठीक है। एलिनिन, सिस्टीन, लाइसिन, याद रखना है सारी चीजें नाम, इज अ हेटेरोपॉलीमर। तो याद रखना प्रोटीन क्या है, हेटेरोपॉलीमर। हेटेरो होमोपॉलीमर क्या होता है, जब अलग अलग टाइप के यूनिट से बना हो उसे हम कहते हैं हेटेरो, ये अलग अलग टाइप के यूनिट से बना होता है। होमो मतलब क्या, जो एक ही टाइप के यूनिट से मोनोमर से बना हो, ठीक है। ये बेसिक था डेफिनेशन। अब इसमें पता है हमें दो टाइप के अमाइनो एसिड होते हैं, एक होते हैं इसेंशियल, एक नॉन इसेंशियल, ठीक है। Hence dietary proteins are source of essential amino acid. Essential मतलब क्या, जो हमें जरूरत है, जो हमें बाहर से मिलता है। देयरफॉर हमारे पास दो ग्रुप्स हो गए, इसेंशियल नॉन इसेंशियल।
The latter मतलब जो नॉन इसेंशियल है are those which our body can make while we get essential amino acid through our diet and food. अब देखो जो हमारी बॉडी बना सकती है उसे हम कहते हैं नॉन इसेंशियल, जो बॉडी खुद से बना रही है उसे हमें बाहर से लेने की जरूरत ही नहीं है, उसे हम कहते हैं non essential amino acid. Essential amino acid वो होते हैं जो बॉडी को जरूरत होती है और बॉडी जो है लेती है बाहर से, फूड के थ्रू, डाइट के थ्रू, ठीक है। अब ये हो गया। अब फंक्शंस क्या क्या है इसके, फंक्शंस यहाँ पे टेबल में दिए हुए याद रखना है। Some proteins and their functions, इसके आने की पॉसिबिलिटी भी बहुत ज्यादा है, ठीक है। अब इसमें क्या दिया है, देखो कोलेजन दिया हुआ है, कोलेजन, ठीक है, कोलेजन का intercellular ground substance collagen, trypsin क्या है एंजाइम, इंसुलिन क्या है हार्मोन, एंटीबॉडी क्या है फाइट इन्फेक्शियस एजेंट, एंटीबॉडी पता है आगे पढ़ेंगे हम लोग। रिसेप्टर क्या है, सेंसरी रिसेप्शन में हेल्प करता है। ग्लूट फोर, ग्लट फोर, ठीक है, ये एग्जाम में आया हुआ है 2019 में। ये क्या करता है, ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है सेल में, ग्लूकोज के ट्रांसपोर्ट में ये आपकी सहायता या मदद करेगा। उसके बाद जो इस साल भी क्वेश्चन आया था और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोलेजन जो होता है मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन होता है एनिमल वर्ल्ड में। क्या होता है कोलेजन? मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन होता है एनिमल वर्ल्ड में। जो राइबुलोज बाइफॉस्फेट कार्बोक्सिलेज ऑक्सीजनेस है रूबिस्को, ये मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन होता है इन द होल बायोस्फीयर, याद रखना ये, ठीक है। क्या बताया मैंने, कोलेजन जो होता है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोटीन होता है, पूरा मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन होता है एनिमल वर्ल्ड में। रूबिस्को जो है आगे हम पढ़ेंगे फोटोसिंथेसिस में, ये सबसे ज्यादा अबंडेंट प्रोटीन होता है in the whole of biosphere. अब आते हैं कार्बोहाइड्रेट्स पे। अब यहाँ पे आपको पता है हम और पढ़ने वाले केमिस्ट्री में पॉलीसैकेराइड्स पे। पॉलीसैकेराइड मतलब कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें जो है अनदर क्लास ऑफ मैक्रोमोलिक्यूल्स है। पॉलीसैकेराइड कैसे बनते हैं, पॉलीसैकेराइड बनते हैं मोनोसैकेराइड के जुड़ने पे, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। Monosaccharides as a building block होते हैं, इनके याद रखना। मोनोसैकेराइड प्रोटीन के building block amino acid, carbohydrate के बिल्डिंग ब्लॉक मोनोसैकेराइड। अब जो एग्जांपल याद रखना है cellulose, cellulose is a polymeric polysaccharide consisting of only one type of monosaccharides that is glucose. क्या हमने बताया, सेलुलोज सिर्फ एक ही टाइप के, मतलब ये क्या हो गया, होमोपॉलीमर हो गया। Only one type of monosaccharide से बना है। कैसे? Only one type of monosaccharide से बना है जो है हमारे पास ग्लूकोज, याद रखना। और ग्लूकोज कौन सा होता है, बीटा डी ग्लूकोज, ये हम पढ़ेंगे केमिस्ट्री में। सेलुलोज क्या हो गया हमारे पास, होमोपॉलीमर। स्टार्च एक वेरिएंट होता है of this, but and, uh, but present as a store house of energy in plant. याद रखना, जो हम प्लांट में जो फूड स्टोर होता है, एनर्जी स्टोर होती है, वो स्टोर होती है स्टार्च के फॉर्म में। किसके फॉर्म में? स्टार्च के फॉर्म में, ठीक है। एनिमल्स है अनदर वेरिएंट, एनिमल्स के पास स्टार्च के जैसा ही एक वेरिएंट होता है जिसका नाम होता है ग्लाइकोजन। ये पढ़ा होगा आपने, आगे पढ़ेंगे भी। क्या नाम होता है उनका? ग्लाइकोजन। अब सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे जो कंफ्यूजन कर सकता है आपको, इनुलिन। इनुलिन होता है पॉलीमर ऑफ फ्रुक्टोज, याद रखना। वो इंसुलिन था, इंसुलिन क्या है? हार्मोन है, प्रोटीन है। हार्मोन्स क्या होते हैं? मोस्टली प्रोटीन्स होते हैं। और इनुलिन क्या है? इनुलिन पॉलीमर ऑफ फ्रुक्टोज है, जो है कार्बोहाइड्रेट है। In a polysaccharide chain The right end is reducing end. जो आपका राइट एंड होता है, आर से आर याद रखना, right end reducing end, left से नॉन रिड्यूसिंग एंड, ठीक है। एंड it has branches, ये सारी चीजें पढ़ सकते हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, स्टार्च जो है आपका आयोडीन को होल्ड कर सकता है बिकॉज उसके पास हेलिकल स्ट्रक्चर होते हैं। क्या होते हैं? हेलिकल स्ट्रक्चर होते हैं, तो वो आई टू को होल्ड करेगा, आयोडीन को होल्ड करेगा। और जो स्टार्च आई टू मतलब स्टार्च और आयोडीन का जो कॉम्प्लेक्स बनेगा वो कैसे कलर का होता है? ब्लू कलर का होता है। कौन से कलर का होता है? ये होता है आपका ब्लू कलर का। सेलुलोज जो है कॉम्प्लेक्सेस नहीं होता उस सेलुलोज के पास, और इसी वजह से वो आई टू को होल्ड नहीं कर पाता और ये ब्लू कलर नहीं शो कर पाता, ठीक है। ये हो गया बेसिक। अब देखो ये तो पता ही है आपको सबसे यहाँ पे जो दिया हुआ है ये मोस्टली सबको पता होता है, लेकिन एक चीज है जो बहुत लोग मिस कर देते हैं, जो होते हैं केमिकली मॉडिफाइड शुगर्स। क्या होते हैं? केमिकली मॉडिफाइड शुगर, जैसे कि ग्लूकोसामाइन, एन एसिटाइल गैलेक्टोसामाइन, ठीक है। ये क्या होते हैं? क्या होता है ये? मॉडिफाइड शुगर्स, ठीक है। जो काइटिन पता है आपको फंगा में भी होता है, आर्थ्रोपोड्स में भी होता है, ठीक है। ये भी एक क्या है? कॉम्प्लेक्स पॉलीसैकेराइड है। और ये जो होते हैं this complex polysaccharides are heteropolymers, ठीक है। अब बताए आगे न्यूक्लिक एसिड पे। न्यूक्लिक एसिड को हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं जेनेटिक्स में, तो यहाँ पे हम जस्ट ओवरव्यू लिखेंगे, ठीक है। हमने बताया था एक मॉलिक्यूल है, क्या है वो? नाइट्रोजन बेस, शुगर है, दोनों मिलकर बनाएंगे न्यूक्लियोसाइड, न्यूक्लियोसाइड प्लस फॉस्फेट बनाएगा न्यूक्लियोटाइड। अब इसमें दो टाइप के होते हैं नाइट्रोजन बेसिस में भी, एक होते हैं पायरिमिडीन्स और एक होते हैं प्यूरिन्स। प्यूरिन्स का एग्जांपल याद कर लो, एडेनिन एंड थाइमिन। प्यूरिन का क्या एग्जांपल याद कर लिया आपने? आपने याद कर लिया, सॉरी यार, एडेनिन एंड ग्वानाइन, ठीक है, माय बैड, मैंने गलती से, <laughs> ठीक है, adenine and guanine are substituted purines, ठीक है। और बाकी जो होते हैं जैसे और तीन होते हैं वो होते हैं क्या, क्या होते हैं वो? थाइमिन, ठीक है, आपका ग्वानाइन सॉरी यूरासिल और आपका साइटोसाइन, थाइमिन यूरासिल साइटोसाइन, पता नहीं क्या हो रहा है आज, ठीक है। एडेनाइन ग्वानाइन आपका हेट्रोसाइक्लिक है, दो रिंग से बने होते हैं, ये हम आगे पढ़ेंगे जेनेटिक्स में। और आपका ये होते हैं प्यूरिन्स। पायरिमिडिन के तीन एग्जाम्पल है, थाइमिन, यूरासिल और साइटोसाइन। थाइमिन जो होता है वो मिलता है डीएनए में, यूरासिल जो मिलता है वो मिलता है आरएनए में, ठीक है। स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन्स, अभी हमने देखा स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन्स। अब यहाँ बेसिक देखने वाले हम लोग वो है स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन्स को कुछ पार्ट में डिवाइड करते हैं। हम लोग स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन देखते हैं फोर लेवल्स पे। कितने लेवल पे देखते हैं? चार लेवल पे हम लोग स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन को देखते हैं, ठीक है। फर्स्ट होता है प्राइमरी स्ट्रक्चर। प्राइमरी स्ट्रक्चर क्या करता है, हमें हमें देता है सीक्वेंस ऑफ अमीनो एसिड, मतलब उसका पोजिशनल इंफॉर्मेशन। याद रखना, पोजिशनल इंफॉर्मेशन देता है प्राइमरी स्ट्रक्चर, मतलब वो किस पोजीशन पे है, which is the first amino acid, which is the second and so on. ये हमें मिलता है सेकेंडरी स्ट्रक्चर से, ठीक है। ये हो गया इंपॉर्टेंट। उसके बाद जो एन टर्मिनल होता है, यहाँ पे देखो ये अमाइनो एसिड का है, वो पॉलीसैकेराइड का है। पहले देखा ना रिड्यूसिंग वाला, आर रिड्यूसिंग आर राइट. जो एन टर्मिनल होता है ये होता है फर्स्ट अमाइनो एसिड, ठीक है। और ये होता है आपका पहला अमाइनो एसिड, ठीक है। जो लास्ट अमाइनो एसिड होता है वो आपका क्या होता है, वो आपका होता है सी टर्मिनल, याद रखना। पहला होता है एन टर्मिनल, लास्ट होता है सी टर्मिनल, ठीक है। अब जो प्रोटीन होता है वो एक थ्रेड के समान नहीं होता, does not exist throughout as extended rigid rod. वो क्या होता है, वो कॉइल होता है, हेलिक्स बनता है, मतलब घूमते घूमते वो स्टेयरकेस जो आपने देखा होगा ना, आप जब मॉल जाते हो घूमते घूमते स्टेयरकेस होता है, वैसे तरह का उसका स्ट्रक्चर होता है। अब यहाँ पे देखो सेकेंडरी स्ट्रक्चर क्या होता है, ठीक है, सेकेंडरी स्ट्रक्चर। अब क्या होता है, फोल्डिंग होती है, क्या होता है, फोल्डिंग होती है, और उस फोल्डिंग को हम कहते हैं सेकेंडरी स्ट्रक्चर। जब एक सिंपल लाइन बना ली उसे हम कहते हैं प्राइमरी स्ट्रक्चर, जब उसी पे फोल्डिंग हो उसे हम कहते हैं सेकेंडरी स्ट्रक्चर, ठीक है। उसके बाद एक होता है टर्शरी स्ट्रक्चर, जब वो अपने खुद के ऊपर फोल्ड कर ले, याद करना ये line, long protein chain is also folded upon itself, जब वो खुद पे ही फोल्ड करने लग जाए, एक हॉलो वुलन बॉल, जो आपका एक बॉल होता है वुलन का बना हुआ, उसके समान दिखता है, उसे हम कहते हैं टर्शरी स्ट्रक्चर। इसे हमें मिलता है थ्री डायमेंशनल व्यू, ठीक है। याद रखना जो एंजाइम होते हैं उसमें टर्शरी स्ट्रक्चर सबसे इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। ये हम और भी पढ़ेंगे आगे, जहां हम पढ़ेंगे Biomolecules केमिस्ट्री वाला, ठीक है। Some proteins are assembly of more than one polypeptide units. अब इसमें क्या होता है, इसमें और फर्दर जो है अरेंजमेंट होती है, असेंबली होती है, और ये बनाते हैं क्वाटरनरी स्ट्रक्चर्स, ठीक है। याद रखना पहले प्राइमरी, फिर और कॉइलिंग हुई सेकेंडरी, खुद के ऊपर कॉइलिंग हुई टर्शरी, और फिर वो सब मिलकर असेंबली बनाते हैं एक क्वाटरनरी स्ट्रक्चर का। क्वाटरनरी स्ट्रक्चर का एग्जांपल होता है हीमोग्लोबिन। क्या होता है एग्जांपल, हीमोग्लोबिन। ये आप डायग्राम याद कर लो, देखो यहाँ पे ये याद करने की जरूरत नहीं है, सीरीन सिस्टीन जो याद करने की जरूरत है, ये बहुत लोग मिस कर सकते हैं कि टायरोसिन का स्ट्रक्चर यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। सिंबल देखो यहाँ पे, सिंबल हम पढ़ेंगे केमिस्ट्री में, ठीक है। यहाँ पे टायरोसिन में देखो ये रिंग दिख रहा है आपको, ये रिंग, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखो ये, ये देखो ये, ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर, ये टर्शरी स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको। जब वो खुद के ऊपर कॉइल हो रहा है टेढ़ा मेढ़ा, तब उसे हम कहते हैं three D figure tertiary structure, ठीक है। हीमोग्लोबिन का मैंने बताया था आपको, हीमोग्लोबिन क्या होता है, क्वाटरनरी स्ट्रक्चर का चार सब यूनिट होते हैं, ठीक है। Hence two sub units of alpha, दो होते हैं अल्फा, दो होते हैं बीटा सब यूनिट्स, याद रखना। हीमोग्लोबिन के बाद क्या होता है, दो होते हैं अल्फा सब यूनिट और दो होते हैं बीटा। अब नेचर ऑफ बॉन्ड, यहाँ पे इतना कुछ है नहीं। बॉन्ड में क्या होता है, हमने बताया था आपको, प्रोटीन को क्या कहते हैं, पॉलीपेप्टाइड। तो कैसा बॉन्ड होगा, पेप्टाइड बॉन्ड होगा। पेप्टाइड बॉन्ड का मतलब क्या, जब आपका जो एक अमाइनो एसिड का NH2 group होता है और दूसरे अमाइनो एसिड का क्या होता है आपके पास, एक अमाइनो एसिड का NH2 group है, ठीक है, अगले अमाइनो एसिड का COOH group है, तो यहां से दो जो आपका ये OH है हाइड्रोजन, ये निकल जाता है, ठीक है, और आपका बना लेता है N H C double bond O, इसे हम कहते हैं अमाइड लिंकेज, या इसे हम कहते हैं पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है। इस बॉन्ड को हम कहते हैं, क्या कहते हैं, पेप्टाइड के बॉन्ड मानते हैं इसे, बोलते हैं हम इसे। एक होता है ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, ठीक है, ये आता है आपका पॉलीसैकेराइड में। In a polysaccharide individual monosaccharide link by glycosidic bond. जो आपके इंडिविजुअल मोनोसैकेराइड होते हैं वो लिंक होते हैं आपके ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड के थ्रू, ठीक है, ये था बेसिक। और आपका होता है एक phosphodiester bond and phospho ester bond. Phosphodiester bond किसमें मिलता है, न्यूक्लियोटाइड्स में मिलता है, ठीक है, आपके डीएनए में मिलता है, इंपॉर्टेंट हो गया। बॉन्ड मिलकर समझ में आ गया आपको किस चीज में कौन सा बॉन्ड मिलता है, प्रोटीन्स में पेप्टाइड बॉन्ड, आपका पॉलीसैकेराइड में कार्बोहाइड्रेट में ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, और डीएनए वगैरह में आपका फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड देखने आपको मिलेगा, ठीक है। अब ये हो गया, ये हम सब आगे पढ़ेंगे सेकेंडरी स्ट्रक्चर, तो यहाँ पे मैं इतना डिस्कस नहीं करूंगा। वॉटसन क्रिक ने दिया था, वॉटसन क्रिक मॉडल जो था फेमस डीएनए हेलिकल स्ट्रक्चर, ठीक है, ये डायग्राम दिया हुआ है, देख लेंगे हम बाद में, ठीक है। चार बेसिस थे हमारे पास, यहाँ पे बेसिक बता दूंगा आपको। ईच स्टेप ऑफ एसेंट जब होता है, ठीक है, तब 36 डिग्री एक स्टेप में पड़ता है, क्योंकि टोटल घूमना 360 डिग्री है, और हर जो बीच में मतलब 10 अमीनो एसिड होते हैं, इस बीच में कितने होते हैं अमीनो, अमीनो सॉरी इस बीच में 10 न्यूक्लियोटाइड होते हैं, अमीनो एसिड नहीं न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। आज पता नहीं क्यों इतनी गलतियां हो रही है, ठीक है। 10 क्या होते हैं, न्यूक्लियोटाइड होते हैं, ठीक है, हर स्टेप पे। ये B D N A exam, B D N A ये सब हम आगे पढ़ेंगे, इसलिए मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये डिटेल में हमें आगे पढ़ना है। बी डीएनए क्या होता है, जेड डीएनए क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हर डिग्री, हर बेस पर जो है 36 डिग्रीज राइज कराएगा, ठीक है। अब ये याद, यहाँ पे याद कर लो, ये पिच क्या होता है, पिच मतलब पूरी दूरी। ये जो 10 बेसेस थे, 10 बेस पेयर थे, ये जब ये लाइन से जुड़े हुए थे तो इनके बीच में जो दूरी थी वो है 34 एंगस्ट्रॉम, ठीक है। तो हर बेस पेयर के बीच में कितनी दूरी हुई, अगर 10 बेस पेयर के बीच में 34 एंगस्ट्रॉम है तो एक बेस पेयर के बीच में कितने हो गए, 3.4 एंगस्ट्रॉम। इसे हम कहते हैं B D N A, right handed helicase बनाता है, ठीक है। हम आगे बढ़ेंगे। इसका डायनामिक स्टेट दिया हुआ है, टर्नओवर नंबर। टर्नओवर नंबर मतलब क्या, एक एंजाइम या कोई भी चीज मॉलिक्यूल की टर्नओवर नंबर, आपने पता होगा कि इस कंपनी का टर्नओवर इतना है, ये दस हजार किलो स्टील बनाता है। वैसे ये बॉडी में होता है टर्नओवर नंबर, ये इतने सेल बनाता है, ये इतना एंजाइम बनाता है, उसे हम कहते हैं टर्नओवर, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। हम जो सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, जो यहाँ पे बच्चे गलती करते हुए हम देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे गलती करने की संभावना बहुत ज्यादा है। ये देखो, ये सब बेसिक आप एक बार पढ़ोगे आपको आ जाएगा, ठीक है। क्या होता है मेटाबॉलिज्म, क्या होते हैं एंजाइम्स, क्या होता है एनाबॉलिज्म। एनाबॉलिज्म मतलब बायोसिंथेटिक सिंथेसिस करना, कैटा मतलब कट करना, तोड़ देना, ठीक है। हमारे बॉडी की एनर्जी करेंसी क्या है, एटीपी है, यहाँ पे दिया हुआ है, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट क्या है हमारे बॉडी की एनर्जी करेंसी, ठीक है। अब आगे आते हुए, अब जो बहुत बच्चे मिस कर देंगे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो मैं दिखा रहा हूँ, for example fourth line, the blood concentration in a normal healthy individual, जो ब्लड में कॉन्सेंट्रेशन होता है ग्लूकोज का वो होता है साढ़े चार से पांच मिली मोलार, याद रखना, साढ़े चार से पांच, फोर पॉइंट फाइव से फाइव, ये बहुत लोग मिस कर सकते हैं, ये NCERT में दिया हुआ है। उसके बाद सबसे और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ पे लिविंग स्टेट जो होता है नॉन इक्विलिब्रियम स्टेट होता है, स्टेडी स्टेट होता है और ये काम भी करता है, ठीक है। अब यहाँ पे मतलब क्या है, जो हम, हम क्या है, हम लोग जिंदा है, लिविंग है, तो हमारे पास क्या क्या है, नॉन इक्विलिब्रियम मतलब क्या, अगर हम लोग इक्विलिब्रियम में आ गए मतलब हम और जो सराउंडिंग है, सराउंडिंग क्या है हमारा नॉन लिविंग, हम उसके साथ इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम मतलब क्या, सेम लेवल पे आ जाना, ठीक है। अगर हम सेम लेवल पे आ गए तो हमारी डेथ हो गई, समझ में आया। अगर हम डेड हो गए, डेथ हो गई तो हम लोग इक्विलिब्रियम अटेंड कर लेंगे। अगर हम लोग इक्विलिब्रियम अटेंड नहीं कर पा रहे मतलब क्या, मतलब हम लोग क्या है, हम लोग एक लिविंग स्टेट है, ठीक है, स्टेडी है हम लोग और हम काम करते रहते हैं। इतना इसमें इससे क्वेश्चन नहीं आता है, लेकिन ये जो हाईलाइट करके दिया हुआ है इससे अभी तक क्वेश्चन आया नहीं है, लेकिन आने की पॉसिबिलिटी बनती है। अब आते हैं एंजाइम्स पे। एंजाइम में क्या दिया हुआ है, जो यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ में इतना कुछ नहीं, देखो यहाँ पे सिर्फ इतना दिया है, एंजाइम जो है 40 डिग्री के आसपास, 35, 30 टू 40 डिग्री पे अच्छे से काम करते हैं, लेकिन जैसे ही जो हाई टेम्परेचर होता है या हाई प्रेशर होता है, जैसे कि 40 डिग्री के ऊपर, 40 डिग्री के ऊपर जब टेम्परेचर पहुंचने लग जाता है तब एंजाइम का फंक्शन जो है रिड्यूस हो जाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। लेकिन कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे भी होते हैं जो एकदम गर्म जगह पे रहते हैं, जैसे कि हॉट वेंट। वेंट मतलब क्या, आपने सुना होगा कि हॉट बात है, मतलब कहीं से वॉल्केनो निकल रहा है या कहीं पे गर्म पानी उबल रहा है, वहां पे भी लाइफ होती है, लाइफ लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, उनमें क्या होता है, उनमें टेम्परेचर का टॉलरेंस होता है, ये हम आगे पढ़ेंगे और ज्यादा, ठीक है। अच्छा, केमिकल रिएक्शन पे हमारे पास होता है इनऑर्गेनिक कैटलिसिस और ऑर्गेनिक कैटलिसिस। इनऑर्गेनिक मतलब क्या कि समझो हम कोई रिएक्शन करवा रहे हैं, ये आपका रिएक्शन दिख रहा है, ठीक है। अगर इस रिएक्शन में हमने कोई कैटलिस्ट डाल दिया, कैटलिस्ट का काम ये होता है कि रिएक्शन को स्पीड करना, फास्ट करना, जोर से करना, तो ये जल्दी जल्दी रिएक्शन कराएगा। इसी तरह अगर बॉडी में एंजाइम्स, एंजाइम्स क्या है, हमारे बायोलॉजिकल कैटलिस्ट है। बायोलॉजिकल मतलब क्या है, हमारे बॉडी में मिलता है, और कैटलिस्ट मतलब क्या है, जो स्पीड अप करते हैं रिएक्शंस। तो एंजाइम क्या है, हमारे बॉडी में कैटलिस्ट का काम करते हैं। उसके बाद देखो एक जनरल थंब रूल दिया हुआ है। जनरल थंब रूल क्या कहता है, थंब रूल क्या कहता है कि a general thumb rule is that rate doubles और डिक्रीजेस बाय हाफ। रेट क्या होता है, डबल हो जाता है अगर टेम्परेचर 10 डिग्री इंक्रीज हो, या अगर 10 डिग्री कम हो जाता है टेम्परेचर, तो जो हमारा रेट होता है वो हाफ हो जाता है। इसे हम कहते हैं डबलिंग रूल या थंब रूल। ये हम आगे पढ़ेंगे केमिकल काइनेटिक्स वाले चैप्टर में, आप पढ़ोगे ये, ठीक है। इसके बाद देखो यहाँ पे, यहाँ पे कुछ डेटा दिया हुआ है। अगर ये जो रिएक्शन दिया हुआ है C O two plus H two O plus C O two carbonic anhydrase H two C O three, यहाँ पे जो एंजाइम है, जो कैटलिस्ट है वो है कार्बोनिक एनहाइड्रेस। अगर ये ना हो तो ये जो रिएक्शन है 200 मॉलिक्यूल बनाएगा पर आवर, एक घंटे में कितना बनाएगा, 200 मॉलिक्यूल बनाएगा। लेकिन अगर ये कैटलिस्ट आ गया, एंजाइम आ गया, तो ये कितना बना रहा है, ये 6 लाख मॉलिक्यूल बना रहा है पर सेकेंड।
तो कितना ज्यादा डिफरेंस, द रेट जो हो रहा है it increases the rate by about 10 million time. 10 million मतलब 1 करोड़ टाइम्स ये रेट बढ़ा रहा है, ठीक है। तो इसकी वजह से एंजाइम इंपॉर्टेंट है कि हमारे बॉडी में जल्दी जल्दी ये फंक्शन करवाते हैं। उसका देखते हैं क्या क्या दिया है अभी, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे कुछ नहीं है इतना। अब यहाँ पे क्या होता है, कैसे बनता है वो दिया है। हमारे पास होता है सबस्ट्रेट। क्या होता है सबस्ट्रेट? देखो मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे एक होता है सबस्ट्रेट, मतलब जो आपका पहला आपने चीज लिया जिससे आपको बनाना है प्रोडक्ट, सबस्ट्रेट के साथ एंजाइम जो है मिल जाता है। ई मतलब क्या है एंजाइम, ये बनाता है substrate enzyme complex. Substrate enzyme complex convert होता है substrate sorry product enzyme complex में। सबस्ट्रेट क्या बन गया अब प्रोडक्ट बन गया, और प्रोडक्ट एंजाइम कॉम्प्लेक्स से एंजाइम वापस फ्री हो जाएगा और आपका बन जाएगा प्रोडक्ट, ठीक है। समझ में आया? Substrate, substrate enzyme, product enzyme, product, ठीक है। ये था बेसिक, ठीक है। अब ये देखो यहाँ पर डायग्राम दिया हुआ, सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बीच में एक ट्रांजिशन स्टेट बनता है, कोई भी रिएक्शन हो बीच में एक ट्रांजिशन स्टेट बनेगा, मतलब जहां पे ट्रांजिशन हो रहा है किसी भी चीज का। तो ये था आपका सबस्ट्रेट, ये था आपका प्रोडक्ट, ठीक है। अब क्या हो रहा है सबस्ट्रेट प्रोडक्ट में, सबस्ट्रेट प्रोडक्ट आपको देखो अगर सबस्ट्रेट का लेवल ऊपर हो, ये याद रखना पॉइंट मेरा, ये देखो सबस्ट्रेट का लेवल क्या है ऊपर है as compare to product, product क्या है नीचे, तो ये होगा एक्सोथर्मिक क्योंकि यहाँ पे एनर्जी रिलीज हुआ। अगर यही उल्टा होता, मतलब ऐसे होता कि सबस्ट्रेट नीचे प्रोडक्ट ऊपर, उसे हम कहते हैं एंडोथर्मिक, ठीक है। अब ये देखो ये एक्टिवेशन एनर्जी है, एक्टिवेशन एनर्जी मतलब क्या, एक्टिवेट करने के लिए कितनी एनर्जी लगे उसे हम कहते हैं एक्टिवेशन एनर्जी। अगर विदाउट एंजाइम जो एक्टिवेशन एनर्जी ज्यादा होती है, एंजाइम का काम ही ये होता है कि एक्टिवेशन एनर्जी को कम करके जल्दी जल्दी प्रोडक्ट बनाना, ठीक है। ये ग्राफ इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं आगे, ठीक है। ये तो आपका हो गया, सारा पढ़ लिया अभी हमने। बाइंडिंग होता है, फिर निकल जाता है, फिर प्रोडक्ट बनता है, फिर प्रोडक्ट के बाद एंजाइम जो है रिलीज हो जाता है। अब factor affecting temperature and enzyme का, ठीक है, टेम्परेचर डिपेंड कैसे करता है, देखो टेम्परेचर एक ही पॉइंट है जहां पे मैक्सिमम है, ये दिख रहा है, उससे कम भी टेम्परेचर होगा या उससे कम भी पीएच होगा, दोनों का ग्राफ सेम ही है, ठीक है, बाय द वे. तो अगर उससे कम होगा उससे ज्यादा होगा, दोनों केसेस में ये देखो ये पीएच है, ये एक्स एक्सिस पे क्या है, ये आपका पीएच और टेम्परेचर है, यहाँ पे क्या है एंजाइम की एक्टिविटी, एंजाइम कैसा परफॉर्म कर रहा है। तो एक ही पीक है इसका, एक क्या है इसका पीक है, उससे कम हो उससे ज्यादा पीएच हो उससे कम पीएच हो तो क्या होगा, उसकी एक्टिविटी डिक्रीज करेगी। टेम्परेचर उससे कम हो ज्यादा हो तो वो डिक्रीज करेगा। इसको हम कहते हैं ऑप्टिमम पीएच या ऑप्टिमम टेम्परेचर।
ऑप्टिमम पीएच या ऑप्टिमम टेम्परेचर। यहाँ पे दिया हुआ है एक और ग्राफ, ठीक है, वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन। अब यहाँ पे सिर्फ इतना याद रखना है, जो वेलोसिटी ऑफ द रिएक्शन, जो मैक्सिमम वेलोसिटी है उसकी आधी हो, वी मैक्स बाय टू हो, उस कॉन्सेंट्रेशन को हम कहते हैं माइचलिस कांस्टेंट, ठीक है। यहाँ पे एम ई सी एच है, ये इंपॉर्टेंट है, क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है, के एम याद रखना, इसको के एम से डिनोट करते हैं। ये दिया नहीं है कहीं पे, लेकिन यहाँ पे ग्राफ में सिर्फ दिया हुआ है के एम, ये वी मैक्स बाय टू से इसको हम डिनोट करते हैं। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट थ्योरेटिकल पॉइंट क्या है, एक होता है इनहिबिटर। अब इनहिबिटर मतलब क्या, इनहिबिट करने वाले, इनहिबिट करना मतलब क्या, रोकना। उसमें दो टाइप के, competitive inhibitor, non competitive inhibitor. हम केमिस्ट्री में पढ़ने वाले हैं आगे। कॉम्पिटिटिव मतलब क्या, उसी सबस्ट्रेट को जाके वो रोक देंगे, ठीक है, या फिर नॉन कॉम्पिटिटिव मतलब क्या, कहीं और जाके जुड़ जाएंगे सबस्ट्रेट को, ठीक है, ये हम आगे पढ़ेंगे। अभी याद करने का पॉइंट जो आपके लिए है वो है inhibition of succinate dehydrogenase by malonate which closes substrate succinate in hydrogen. याद रखना, जो इनहिबिशन होता है सक्सीनेट डिहाइड्रोजनेस का, वो किससे होता है, मैलोनेट से होता है, मैलोनेट, याद रखना, ये इंपॉर्टेंट थ्योरेटिकल पॉइंट है। Competitive inhibitors often used in bacterial pathogens, ये हम आगे पढ़ेंगे वैसे, ठीक है। Classification of nomenclature and nomenclature of enzymes, enzyme को हमें क्लासिफाई करना है, नॉमेनक्लेचर करना है, सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो एंजाइम होते हैं उसे हम सिक्स क्लासेस में डिवाइड करते हैं। ये बहुत लोग पॉइंट मिस कर देते हैं। कितने क्लासेस में डिवाइड करते हैं, सिक्स क्लासेस में डिवाइड करते हैं, और इसको हम फर्दर डिवाइड करते हैं fourteen to four to thirteen sub classes में, ठीक है। और हम उसका नाम जो होते हैं उसको हम देते हैं फोर डिजिट नंबर, ठीक है, इंपॉर्टेंट। अब क्लासेस कौन से कौन से, ऑक्सीडो रिडक्टेस और डिहाइड्रोजनेस, नाम से हमारा ऑक्सीडेशन हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, मतलब क्या कर रहे हैं, रिडक्सेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये उसे हम कहते हैं ऑक्सीडो रिडक्टेस और डिहाइड्रोजनेस। देखो एक पहले ऑक्सीडाइज था, एक रिड्यूस था, बाद में दूसरा ऑक्सीडाइज हुआ, एक रिड्यूस हुआ, सेम रिडॉक्स रिएक्शन। ट्रांसफरेज मतलब क्या, ट्रांसफर करता है किसी भी ग्रुप को, ठीक है, एक्सेप्ट हाइड्रोजन। क्यों हाइड्रोजन नहीं, अगर हाइड्रोजन ट्रांसफर हो रहा है उसे हम कहते हैं रेडॉक्स रिएक्शन, तो वो किस क्लास में आ गया, अगर हाइड्रोजन का ट्रांसफर हो रहा है तो वो हो गया ऑक्सीडो रिडक्टेस डिहाइड्रोजनेस, ठीक है। अब आते हैं हाइड्रोलिसिस। हाइड्रोलिसिस मतलब क्या, हाइड्रोलिसिस कर रहा है, हम उस पर पानी डाल रहे हैं, ठीक है। लाइसिस मतलब क्या, रिमूवल ऑफ ग्रुप्स, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है आपको एक्स वाई ग्रुप दिख रहा है, ये एक्स वाई, सॉरी दिखाता हूँ, ये देखो एक्स वाई, ये एक्स वाई ग्रुप निकल जाएगा साथ में बाहर, ठीक है, और सी डबल बॉन्ड बन जाएगा, ये हम पढ़ते ही है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, ठीक है। एक होते हैं आइसोमेरेस, मतलब आइसोमेरिज्म हो गया, ठीक है, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, कोई भी टाइप का आइसोमेरिज्म हो गया। उसके बाद एक होते हैं लाइगेस, लाइगेस मतलब जोड़ना, ये हम आगे पढ़ेंगे। डीएनए लाइगेस बोल के एक एंजाइम होता है जो हम आगे पढ़ने वाले हैं डिटेल में, ठीक है। को फैक्टर पे आते हुए, को फैक्टर, अब यहाँ पे याद रखना, enzymes are composed of one or several polypeptide chains. However there are number of cases in which non protein constituents, क्या होता है कभी कभी नॉन प्रोटीन के कॉन्स्टिट्यूएंट जो प्रोटीन नहीं है वो भी आ जाते हैं और वो भी एंजाइम में जुड़ जाते हैं, ठीक है। उसे हम कहते हैं क्या, कोफैक्टर। अब यहाँ पे याद रखना, द प्रोटीन पोर्शन, जो प्रोटीन का पोर्शन होता है एंजाइम में, वो होता है एपो एंजाइम, उसे हम कहते हैं एपो एंजाइम, याद रखना। अब जो कोफैक्टर होते हैं वो भी तीन टाइप के होते हैं, एक होता है प्रोस्थेटिक ग्रुप्स, एक होता है को एंजाइम्स और एक होता है मेटल आयंस, ठीक है। अब होता है प्रोस्थेटिक ग्रुप्स पे। प्रोस्थेटिक ग्रुप्स क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है, याद रखना, ठीक है। अब इनकी खास बात यह है कि टाइटली बाउंड होते हैं, बहुत जोर से बाउंड हो जाते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल याद रखना, पेरोक्सीडेज और कैटलेस, ये दोनों क्या है, एंजाइम, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें हीम होता है प्रोस्थेटिक ग्रुप, क्या होता है, H A E M, haem. Haem किसका प्रोस्थेटिक ग्रुप है, पेरोक्सीडेज एंड कैटलेस का, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब कोएंजाइम, कोएंजाइम्स और organic compounds but their association with the apoenzyme is only transient, ठीक है। कोएंजाइम क्या होता है, ये भी कंपाउंड है जो जुड़ते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड ही है ये, लेकिन ये क्या होता है, ये कुछ समय के लिए जुड़ते हैं, ट्रांजिएंट मतलब for small amount of time ये जुड़ते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है कोएंजाइम का एग्जांपल दिया है, nicotinamide, adenine, dinucleotide, NAD and NADP contain the vitamin niacin, इनमें क्या होता है, नाइसिन। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है आपका जिंक, यहाँ पे मेटल आयंस पे आते हुए सबसे इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार आ चुका है। जिंक जो होता है को फैक्टर होता है एक एंजाइम का जिसका नाम है कार्बोक्सीपेप्टिडेज, ये होता है, हम आगे पढ़ेंगे डाइजेशन चैप्टर में। Carboxypeptidase, zinc is a cofactor for enzyme carboxypeptidase, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ तक हमने कवर कर लिया Biomolecules. क्या क्या याद करना था पहले, हीम किसका है, पेरोक्सीडेज कैटलेस का, ठीक है, और जिंक किसका है, जिंक मेटल आयन है, cofactor for proteolytic enzyme carboxypeptidase. तो ये पूरा हमने कवर कर लिया, इसमें कुछ भी नहीं है एक्स्ट्रा बताने लायक, ठीक है। सारे क्वेश्चन आप कर लो या कुछ डाउट हो तो पूछ सकते हो। इस पे आज ही आपका क्विज होगा और आज ही हम इसको पूरा खत्म कर देंगे। तो ये Biomolecules revision है।